फसलों के भाव न मिलने से किसान परेशान। मध्य प्रदेश में इन दिनों एक तरफ महँगाई की मार तो दूसरी तरफ मजदूरी के साथ साथ मशीनों से फसलें निकालना किसानों के लिए काफ़ी महँगा साबित हो रहा है। दूसरी तरफ फसलों के भाव न मिलना, इससे किसानों पर दोहरी मार पड़ रही है। आपको बता दें कि इन दिनों मध्य प्रदेश में सोयाबीन की फसल की कटाई का काम चल रहा है। फसल की कटाई महँगी होने की वजह से किसानों का मुनाफा काफी कम हो गया है। बड़नगर तहसील के किसानों के मुताबिक पूर्व में फसलों की कटाई काफी कम दाम में हो जाती थी। वर्तमान समय में थ्रेशर मशीन से सोयाबीन की फसल की कटाई के 1000 से 1300 रुपये बीघा तक देने पड़ रहे हैं। कुछ ग्रामीण इलाकों में बीघा बड़ा है, जिसकी वजह से वहाँ पर अधिक राशि वसूली जा रही है। इससे पहले थ्रेशर से सोयाबीन निकलवाने पर 800 से 1000 रुपए बीघे तक का भुगतान करना पड़ रहा था। वहीं शाजापुर के किसानों के मुताबिक शहरी क्षेत्र के आसपास फसलों की कटाई काफी महँगी हो चुकी है। उनकी खेती शाजापुर के पास पनवाड़ी इलाके में है। वहाँ पर शहरी क्षेत्र से मजदूरों को लाकर फसलों की कटाई करानी पड़ती है, जिसमें तीन हजार रुपये प्रति बीघा तक का खर्चा आ रहा है। ये खर्च काफी अधिक है। दूसरी तरफ सोयाबीन के भाव साढ़े तीन हजार क्विंटल तक ऊपरी स्तरों से नीचे लुढ़क चुके हैं। अभी नई सोयाबीन पूरी तरह से मंडियों में आई भी नहीं। जब नई सोयाबीन की बम्पर आवक मंडी में आएगी तो दाम कहाँ जाएँगे, इसके ऊपर सोचना होगा। सोयाबीन काटने की थ्रेशर मशीन चलाने वाले और ऑपरेटर्स की भी अपनी समस्या है। थ्रेशर मशीन चालक का कहना है कि कई लोग कम जमीन बताकर काम ज्यादा करवाते हैं। वर्तमान समय में थ्रेशर मशीन की कीमत काफी बढ़ गई है। इसके अलावा डीजल के दाम, मजदूरी, इन सब में बढ़ोतरी देखने को मिली है। इसके चलते कटाई काफी महँगी पड़ रही है और जब मंडी में माल जा रहा है तो उसका दाम नहीं मिल पा रहा। ऐसे में किसान करे तो क्या करे। Bureau report, market times TV.